नमस्कार में पिंटु शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं भोजपुरी रिमची में दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है कि भोजपुरी इंडस्टी में कई सारे ऐसे दिगज कालाकार हैं अपने भोजपुरी इंडस्टी से हट कर कुछ अलग तरीकी की चीजे कर रहे हैं और वो चीजे सोसल मेडिया पर वारल भी हो रही है और भोजपुरी इंडस्टी एक अलग लेबल एक अलग शुयक में जाती नजर आ रही है जैसे कि आपको पता होगा कि CCL में फाइनल तक भोजपुरी टीम पहुची थी इसके बाद अब IPL में भोजपुरी भासा में जिस तरीके से कॉमेंटरी हो रही है उसको भी लेकर एक भोजपुरी की अच्छी बात है कि भोजपुरी भासा को अलग लग जगहों पर प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है इस कड़ी में आपको पता होगा कि किसारी लाल यादो ने बॉलिवोड के बड़े ही मुस्तोहुर रैपर यानि कि बादसा के साथ काम किया था और आपको पता होगा कि वो गाना पानी था जियाहां बात करें सैरी और अकसरा सिंह इस गाने में नजर आये थी और इसमें जो रैप की हुए تھे वो बादसा थे अज़ित मंडल नेस्ट गाने को लिखा था और ये गाना दर्शकों को काफी ज़्यादा पसंद भी आया था और तमाम बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स को इस थापित भी किया हुआ था तो खेसारी लालियादों ने बड़ा करणामा किया कि बॉलीवूट के इतने मसहूर जो कि नेशनल और इंटरनेशनल लेबल पर फेम स्रैपर हैं उनको भोशपुरी इंडस्ट्री में लाया और भोशपुरी में रैप गावाया जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात है क्योंकि वो एक बड़े ही मशुहूर गायक है नेशनल लेबल चाहिए इंटरनेशनल लेबलो इसके लावा बी प्रैक के साथ अक्सरा सिंग का भी एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है और भी प्रैक भी बॉलिबूट के जाने माने दिगज का लकार है तो यह जिस तरीके से भोचपुर इंडर्शी के तमाम का लकार बड़े-बड़े बॉलिबूट के दिगजों के साथ काम कर रहे है इसे भोचपुरी भासा लगातार आगे बढ़ रही है लेकिन अब सब की नीज्रे एक बार फिर से खेसारी लल्यादो पर जाकर टीक गई है जिहां बात करें तो जिस तरीके से खेसारी लल्यादो के मैनेजर वीबेक्षिंग ने कल एक बात कई थी कि एक हफ्ता में कुछ बड़ा हंगामा होने वाला है और खेसारी लाल्यादों के नाम एक नया चीमेंट होने वाला है इसको देखकर अब लोगों के जहन में कई सारे सवाल आ रहे हैं कि खेसारी लाल्यादों भाईया क्या ऐसा करने वाले हैं कि नया इतिहास रचेंगे आप देखना यहीं होगा कि जिस तरीके से लगतार वीप्रे के साथ अक्सरा से काम कर रहे हैं, लगतार पहुंची बड़े कमपनियों से काम कर रहे हैं, तो खिसारी लल्यादों का अगला टार्गेट क्या होने वाला है, ये बेहत देखना दिल चस्प होने वाला है, बाकि आपको क्या लगता है, खिस झाल झाल